नमस्कार दोस्तों स्वागते आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में और दोस्तों आज की इस वीडियो में एकों महत्वपून जानकारी हम लोग आप लोगों के लिए लेकर आएं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसी खाने पीने वाली चीजों के बारे में बता रहे हैं जिससे ज़्यादा खाने से सिर्दर्द आपको हो सकता है जी हाँ दोस्तों वेसे तो सिर्दर्द होने की कई सारी वज़य मानी जाती है लेकिन आपको जानकर हेरानी होगी कि खाने पीने वाली कुछ ऐसी भी चीज़े हैं जिनके ज़्यादा सेवन से सिर्दर्द होने की समावना काफी ज़्यादा बढ़ जाती है जी हाँ दोस्तों यह बात बिल्कुल सत्य है खाने पीने वाले कुछ फूड ऐसे हैं जो आपके सिर्दर्द को और भी ज़्यादा बढ़ा देते हैं तो चली जानते हैं इसी कौन-कौन सी चीज़े होती है जिनको ज़्यादा सेवन करने से आपको सिर्दर्द की समस्या हो सकती है सबसे पहले नमबर पर आता है अलकुहल अगर आप ज़्यादा शराब, बियर, रेड वाइन या ब्रांडी पीते हैं तो आपका सिर्दर्द ही दर्द करेगा वेसे तो अलकुहल वाली चीज़ों को बिल्कुल भी नहीं पीना चाहिए क्योंकि सराब हल लिहास से सेहत के लिए नुकसान दाए की साबित होती है लेकिन अगर आपको शराब बियर आदी पीने की आदत ही है तो एकदम से इसे छोड़ देने पर भी सिर्दर्द होता है जी यहां दोस्तो शराब आदी जैसी चीजों को कम से कम मातरा में पीना चाहिए ज़्यादा मातरा में पीने से आपको सिर्दर्ड की शिकायत ही रहती ही है लेकिन कोशिच यह भी करें कि इन बुरी आत्तों को जितना जल्दी हो सके छोड़ दे दोस्तों दूसरे नमबर पर आते हैं खटे फल खटे फलों में विटामिन C भरपूर मातरा में होता है विटामिन C की वज़े से आपका शरीर भोजन में से तामबे का आउशोशन ज़्यादा करने लगता है तामबा आपके सिर्दर्द को बढ़ाता है इसलिए अगर आपको सिर्दर्द की समस्या है तो खटे फलों को कम खाना चाहिए माईग्रेन के मरीजों को खटे अचार और चोकलेट को बिलकुल भी नहीं खाना चाहिए क्योंकि इससे सिर्दर्द और भी तेजी के साथ होने लगता है अगले नमबर पर आते हैं प्रोटेन वाले आहर दोस्तों क्या आपको पता है कि प्रोटेन वाली चीजों के ज़्यादा सेवन से भी सिर्दर्द होने लगता है क्योंकि जिन चीजों में प्रोटेन ज्यादा मातरा में होता है उनमें ट्रिप्टो फेन नाम का एक एमिनो एसीड होता है जो आपके सिदर्द को बढ़ाने का काम करता है स्मोग्ड मचली को खाने से भी सिदर्द में बढ़ोतरी होती है इसलिए इस तरह की मचली को खाने से भी बचना चाहिए क्योंकि इन में टाइरा माइन होता है जो सिदर्द को बढ़ाने में उत्प्रेर काम करता है कुछ लोगों का शरीर टाइरा माइन को टोन नहीं पाता और अगर आपका शरीर टाइरा माइन को टोन नहीं पाएगा तो आपको सिदर्द होने लगेगा और यदि पेले से सिदर्ध है तो उसमें और भी ज़्यादा इजाफा हो सकता है दोस्तो अगले नमबर पर आती है कौफी वेसे तो कौफी पीने से तरोताजगी आ जाती है और मून फ्रेश हो जाता है लेकिन कौफी पीने से कुछ लोगों में सिदर्ध होने की समस्या देखी गई है इसलिए जिन लोगों को माईग्रेन या सिदर्ध होने की समस्या है उन्हें कौफी कमातरा में या फिर बिल्कुल ही नहीं पीनी चाहिए लेकिन जिन लोगों को कोफी पिने की आदत है, उन्हें कोफी पिना एकदम से बंद नहीं करना चाहिए वरना आपके सेर में और भी जादा दर्द होने लगेगा कोफी को पिना दिरे-दिरे करके आप कम कर सकते हैं जिन लोगों को माIGREN की समास्या है दोस्तो अगले नमबर पर आता है पनीर पनीर में टायरा माई नाम का एंजाइम होता है जो आपके बलड पेशर को बढ़ा सकता है जब आपका बलड पेशर बढ़ता है तो निश्चिती आपको सिदर्ध होने लगता है यह बात भी सच नहीं है कि पनीर खाने के तुरंद बाद ही आपको सिदर्ध होने लगे हो सकता है कि पनीर खाने के 2-3 गंटे के बाद या फिर 6-6 गंटे के बाद आपके सिर में दर्ध पेदा हो जाए अगर आपको सिर में हमेशा ही दर्द रेता है तो आपको यह जानने की जरुरत है कि कई पनीर के सेवन से आपका सिर दर्द तो नहीं हो रहा है दई में भी टाइना माइन होता है इसलिए जिन लोगों को हमेशा सिर में दर्द रेता है उन्हें दही भी कमात्रा में खाना चाहिए दोस्तो अब एक विशेश बात जो बाते हमने आप लोगों को बताईए यह अपनी जगे पर बिलकुल सही है दुरूस्त है लेकिन यह भी ज़रूरी नहीं कि यह चीजे खाने से अगर किसी एक वियक्ति के सिर में दर्द हो रहा है तो दूसरे वियक्ति के सिर में भी ऐसा ही हो लेकिन अलग-अलग वियक्तियों के शरीर एक दूसरे से बिन होते हैं जिन वियक्तियों का शरीर Triftofen और Tyramine Acid को टोन नहीं पाता उनमें सिर्ध दर्ध होने की समस्याद ज़्यादा होती है तो हमारी इस जो जानकारी है इसमें जरूरी नहीं कि जो चीजे एक व्यक्ति के लिए लिहास से ये बिल्कुल फिट बेट है तो दूसरे व्यक्ति के लिए भी ये फिट बेट है तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो और जानकारी उम्हित करता हूं वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना पुलें अगर आप लोग नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जोड़ दबाए वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों बहुत बहुत धन्यवाद